Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत सुंदर कैप का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये रैबिट वाली कैप है जो कि लुक वाइज काफ़ी सुंदर लगती है। विंटर सीजन में आप अपने Chhotebaby को इस तरीके की कैप बना के पहनाएंगे तो ये काफ़ी वार्म भी होती है और लुक वाइज भी काफ़ी ब्यूटीफुल लगती है। इस कैप को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 80 फंदे लिए हैं और देखिए 80 फंदे लेने के बाद हमने यहाँ पे क्या किया है, ये देखिए दो उल्टे दो सीधे, दो उल्टे दो सीधे, इस तरीके से ये देखिए पूरा जो पार्ट है वो बना के रेडी किया है। देखिए साइड में मैंने एक सीधा बनाया है और लास्ट में भी ये देखिए एक सीधा है, एक एक एज का फंदा लिया है, बाकी फिर उल्टा सीधा करके हमने ये बनाया है। तो देखिए देखिए इस तरीके से बना के रेडी किया है। जो फंदे दो राइट साइड में सीधे हैं वो दो बैक साइड में उल्टे हैं और जो दो फंदे राइट साइड में उल्टे हैं वो बैक साइड में सीधे हैं। तो देखिए इसी तरीके से हमें ये पार्ट बना के रेडी करना है। और देखिए मैं इसे डबल बनाऊंगी, यानी कि मैं इसे इस तरीके से देखिए फोल्ड करने वाला बना रही हूँ, ये देखिए ऐसे। तो देखिए जितना भी आपको फोल्ड करना है उतना आप इसे अलग कलर से बना लीजिए। आप यहाँ तक भी जो जैसे मैंने यहाँ पे पिंक कलर यूज़ किया है तो जितने जगह पे ये डबल हो रहा है इतने जगह पे आप इसे लगा सकते हैं। देखिए मेरे पास थोड़ी ये वाली वूल कम थी इसलिए मैंने ये इतनी लगाई है, क्योंकि देखिए ये कैप डबल हो जाएगा तो ये वाला पार्ट हमारा अंदर चला जाएगा। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। तो जितना आपको ये बनाना है आप बना लीजिएगा। तो यहाँ से यहाँ तक मैंने ये चौदह लाइन्स का बनाया है, ठीक है। अगर आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, देखिए दोनों साइड से तो ये उल्टा सीधा ही है और हमें इसे क्या करना है, इस तरीके से फोल्ड करना है। ये देखिए तो हमारा सीधा वाला पोर्शन ये हो जाएगा, ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से हो जाएगा। तो देखिए मैं इसको आपको मेज़र करके एक बार दिखा देती हूँ। ये देखिए अगर इस तरीके से हमें स्ट्रेच नहीं करना है ऐसे, बस जैसे हमने बुना है उसी तरीके से हमें बिना स्ट्रेच करे हुए इसे नापना है। तो देखिए नौ इंच के करीब मैंने इसे बना के रेडी किया है। देखिए इसमें डेढ़ इंच का हमने जो नीचे वाला पार्ट है फोल्ड करने वाला वो बना के रेडी किया है। तो जो पूरे कैप की यहाँ पे लेंथ है ये नाइन इंच है, ठीक है। अब देखिए हमें क्या करना है, ये देखिए ये तो बिल्कुल सिंपल सा है। ये देखिए यहाँ से मैं आपको दिखा रही हूँ, एक ये एच का फंदा है, दो उल्टे दो सीधे, दो उल्टे दो सीधे, इसी तरीके से हमने ये बनाया है। और देखिए इस तरीके से बैक साइड से भी सेम है, दोनों साइड से ये बिल्कुल सेम है। और ये देखिए काफ़ी स्ट्रेचेबल होता है, तो ये पहनने में भी काफ़ी कंफर्टेबल होता है। देखिए यहाँ तक हमने बना के रेडी किया है, नाइन इंच का हमने बना के रेडी किया है। देखिए अब हमें क्या करना है, फिर से हमें कलर चेंज करना है, ठीक है। तो कलर चेंज करने के लिए जो ये नीचे हमने कलर यूज़ किया था वही कलर हम लगाएंगे। आप चाहें तो एक कलर से भी इसे बना सकते हैं, एक कलर में भी ये काफ़ी सुंदर लगती है। तो देखिए मैं दो कलर से इसे बना रही हूँ। अब देखिए हम क्या करेंगे, इस तरीके से धागा अटैच कर लेंगे। ये देखिए ये देखिए हमने धागा इस तरीके से अटैच कर लिया। अब हमें क्या करना है, जितने भी फंदे हैं इसके दो पार्ट करने हैं। तो हमारे यहाँ पे 80 फंदे हैं, 80 फंदे के दो पार्ट करने हैं तो 40 40, ठीक है। ये देखिए हमारा धागा अटैच हो गया है। अब हमें क्या करना है, अ, 40 फंदे बुनने हैं। तो देखिए इस तरीके से ये एज का फंदा है, ये हम सीधा बुन लेंगे ऐसे। उसके बाद धागा आगे करेंगे। देखिए मैंने बैक साइड से ये जो धागा अटैच किया है इस तरीके से। और अब हमें क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स ये धागे का हमारा यूज़ नहीं है तो हम इसे भी यहाँ पे कट कर लेंगे। ये देखिए थोड़ा एक्स्ट्रा कट करेंगे हम क्योंकि ये बीच वाला पोर्शन हम इससे सिलेंगे। तो देखिए यहीं पे हम इसे कट कर लेंगे ताकि ये बुनने में प्रॉब्लम ना करे। ये देखिए इसे मैं यहाँ पे कट कर लूँगी। ये देखिए अब हमें क्या करना है, जो यह उल्टा सीधा हम बुनते हुए आ रहे थे ये अब हमें नहीं बुनना। अब हमें क्या करना है, देखिए इस तरीके से, जैसे हमारे यहाँ पे कितने फंदे थे, अ, 80 फंदे थे, तो 40 40 इन्हें दो पार्ट में हमें डिवाइड करना है। तो पहले हम क्या करेंगे, 40 फंदे उल्टे बुन लेंगे। तो देखिए बैक साइड से ही मैंने कलर यहाँ पे चेंज किया है। तो अब ये देखिए इस धागे को भी हम यहाँ पे अटैच करते हुए ले जाएंगे ताकि ये बाहर नहीं दिखेगा। ये देखिए इस तरीके से 40 फंदे गिनते हुए हम बुन लेंगे। उनचालीस, चालीस। देखिए फ्रेंड्स ये हमारे 40 फंदे हो गए हैं एक साइड से। अब हमें क्या करना है, इस साइड भी हमारे 40 फंदे हैं तो इन 40 फंदों को भी हमें, अ, बुनना है। तो देखिए अगर आप चाहें तो एक साइड से एक बार कंप्लीट करके फिर दूसरे साइड से बना सकते हैं। देखिए मैं दोनों साइड से साथ ही बनाऊंगी क्योंकि देखिए बार बार फंदे गिनने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सेम सेम, अ, दोनों साइड बनते हुए जाएगा। तो देखिए मैंने क्या किया है, ये देखिए एक मैंने, अ, गुल्ला और बना लिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे धागा अटैच करना है। तो देखिए इस तरीके से, ये देखिए सिंपली हम ऐसे धागा अटैच कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बुनेंगे। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे एक नोट ऐसे लगा लीजिए ताकि ये बिल्कुल पक्का हो जाएगा ऐसे, ठीक है। तो देखिए 2 3, ये देखिए 4, उनचालीस और ये 40। देखिए 40 फंदे हमारे इधर, 40 इधर हैं। अब देखिए राइट साइड है, ये हमारी राइट साइड है। देखिए यहाँ पे आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। देखिए ये बैक वाला पोर्शन है ये, तो इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो देखिए इस तरीके से यहाँ राइट आएगा। तो ये चीज़ आप ध्यान से देखिएगा, इस तरीके से पलट के देखिएगा आप। उसके बाद जहाँ से आपका सीधा, अ, साइड आ रहा है, अ, उधर से आपको अटैच नहीं करना है धागा, धागा आपको बैक साइड से अटैच करना है, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से हो गया। अब हमें क्या करना है, राइट साइड है तो राइट साइड से हमें क्या करना है, इसे इस तरीके से सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। देखिए बैक साइड से उल्टा और राइट साइड से सीधा बुनते हुए इसे कंप्लीट करना है। तो देखिए मैं इसको आपको कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ कि मैंने इसे कितनी लाइन से बुना है। तो बस यही करना है, राइट साइड से सीधा और रॉन्ग साइड से उल्टा। तो मैं इसे कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो ऊपर वाला पोर्शन है ये बुन के रेडी हो गया है। ये देखिए राइट साइड से सीधा और रॉन्ग साइड से उल्टा बुनते हुए मैंने इसकी लेंथ कंप्लीट कर ली है। और देखिए ये मैंने, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, देखिए मैंने उन्नीस लाइंस बुन के रेडी किया है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है। जैसे उन्नीस लाइंस कंप्लीट हो जाएंगी उसके बाद देखिए हमें क्या करना है। ये देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे हम सीधे बुनेंगे। उसके बाद इस तरीके से देखिए यहाँ से दो का एक करेंगे, ये दो फंदे हैं, दो का एक करेंगे ऐसे। ये देखिए फिर से एक दो तीन चार फंदे सीधे, फिर से ये देखिए इस तरीके से दो का एक कर लेंगे ऐसे। फिर से एक दो तीन चार फंदे सीधे और ये देखिए दो का एक करेंगे ऐसे। तो ऐसे ही हमें क्या करना है, इस राइट रो को कंप्लीट करना है। तो देखिए एक दो तीन चार फंदे सीधे और ये देखिए दो का एक, एक दो तीन चार फंदे सीधे और ये देखिए दो का एक, फिर से एक दो तीन चार फंदे सीधे और ये देखिए दो का एक। उसके बाद हमारे लास्ट में चार फंदे सीधे, एक दो तीन और चार। ये देखिए एक साइड का पोर्शन हमारा कंप्लीट हो गया। अब देखिए दूसरी साइड भी हमें सेम इसी तरीके से बुनना है। देखिए सेम फंदे हैं तो सेम तरीके से बुनना है। तो देखिए मैं थोड़ा सा आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए एक दो तीन चार फंदे सीधे बुने हमने ऐसे, उसके बाद इस तरीके से दो का एक। तो देखिए इसी तरीके से ये रो भी कंप्लीट करेंगे। और देखिए लास्ट में एक दो तीन और चार फंदे सीधे। तो देखिए राइट रो हमारी कंप्लीट हो गया। अब देखिए बैक रो में हमें क्या करना है, बैक रो को हमें क्या करना है, इस तरीके से उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। तो देखिए दोनों साइड का बैक रो मैं इस तरीके से कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स बैक रो हमारे उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट हो गई है। अब फिर से हमारी राइट रो आ गई है। देखिए फिर आपको ध्यान से देखना है। ये देखिए अब शुरू में हमने क्या किया था, चार फंदे सीधे बुने थे, दो का एक किया था। अब देखिए हमें क्या करना है, ये देखिए एक दो तीन फंदे सीधे और देखिए ये वाला हमारा फंदा था, अब इसके साथ हमें तीन ही फंदे हमें सीधे बुन के दो का एक करना है ऐसे। ये देखिए फिर से एक दो तीन फंदे सीधे और ये देखिए दो का एक, फिर से एक दो तीन फंदे सीधे और ये दो का एक। तो देखिए इसी तरीके से हमें इस रो को कंप्लीट करना है। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। ये देखिए एक दो तीन फंदे सीधे और ये देखिए दो का एक, फिर से एक दो तीन फंदे सीधे और ये देखिए दो का एक, फिर से यहाँ पे जितने फंदे बचेंगे इसे हम ऐसे बुन लेंगे। ये देखिए और सेम ऐसे ही हमें इस साइड भी बुनना है। ये देखिए एक दो तीन फंदे सीधे, देखिए जो फंदा हमने पहले घटाया था बस उसी के ऊपर आएगा ये ऐसे। ये देखिए, ये देखिए, तो ऐसे ही हमें क्या करना है, ये इस साइड भी बना के कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स हमारी राइट रो कंप्लीट हो गई है और देखिए जो बैक रो है, बैक रो उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट होगी। तो देखिए मैं इसे कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स बैक रो उल्टा बुनते हुए कंप्लीट हो गई है, फिर से हमारी राइट रो आ गई है। अब देखिए राइट रो में हमें क्या करना है, ये देखिए एक दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर से दो का एक करेंगे ऐसे। ये देखिए एक दो फंदे सीधे, दो का एक करेंगे ऐसे, दो फंदे सीधे और दो का एक करेंगे ऐसे, एक दो फंदे सीधे, दो का एक करेंगे ऐसे। देखिए फ्रेंड्स अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरे चैनल पे आपको बहुत सुंदर सुंदर कैप्स और सॉक्स और अच्छी अच्छी स्वेटर्स के डिज़ाइन मिलेंगे, तो एक बार आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, चैनल पे विजिट कीजिएगा। ये देखिए अब देखिए लास्ट में चार फंदे बचे हैं हमारे, तो उसमें हम क्या करेंगे, एक दो फंदे सीधे और ये देखिए दो का एक, लास्ट में हम इस तरीके से ये देखिए दो का एक कर लेंगे ऐसे। ये देखिए फंदे हमारे काफ़ी कम हो गए। अब सेम हमें इस साइड से भी इसी तरीके से बुनना है। ये देखिए एक दो फंदे सीधे और ये देखिए दो का एक, तो ऐसे ही हम इस रो को कंप्लीट करेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, लास्ट में हमारे चार फंदे सीधे थे, जिसमें से दो फंदे हमने सीधे बुन लिए और दो का एक करेंगे हम ऐसे। ये देखिए, ये हमारी राइट रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक रो है, बैक रो हम उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। तो देखिए मैं इसे कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, बैक रो हमारी उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट हो गई है। फिर से हमारी राइट रो आ गई है। फिर से ध्यान से आपको देखना है। अब हमें क्या करना है, ये देखिए एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, उसके बाद यहाँ से दो का एक करेंगे ऐसे, एक फंदा सीधा, दो का एक करेंगे ऐसे, फिर से एक फंदा सीधा, ये देखिए, और ये जो हम दो का एक कर रहे हैं ये उसी फंदे पे आ रहा है जो हमने शुरू में जहाँ पे घटाया था उसी के ऊपर आ रहा है। देखिए दो का एक करेंगे ऐसे, फिर से एक फंदा सीधा, दो का एक करेंगे ऐसे, एक फंदा सीधा, दो का एक करेंगे ऐसे, एक फंदा सीधा, दो का एक करेंगे ऐसे, एक फंदा सीधा और दो का एक करेंगे ऐसे। ये देखिए, देखिए इस साइड हमारा इस तरीके से कंप्लीट हो गया। आप देखिए इस तरफ भी हमें क्या करना है, इसी तरीके से करना है। ये देखिए एक फंदा सीधा बुनेंगे और देखिए ये लाइन है जिसमें हम फंदा घटा रहे हैं, तो इसी के ऊपर से हमें दो का एक करना है ऐसे, एक फंदा सीधा, दो का एक करेंगे ऐसे, फिर से एक फंदा सीधा, दो का एक करेंगे ऐसे, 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 एक फंदा सीधा, ये देखिए लास्ट में दो का एक करेंगे ऐसे। ये देखिए राइट रो कंप्लीट हो गई। अब हमारी बैक रो आ गई है। तो देखिए बैक रो में हमें क्या करना है, सारे फंदे उल्टे उल्टे बुन के रेडी करने हैं। तो देखिए मैं ये उल्टा बुन के फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारी बैक रो कंप्लीट हो गई है, फिर से हमारी राइट रो आ गई है और देखिए फंदे काफ़ी कम हो गए। अब हमें क्या करना है, देखिए हर जितने भी हमें फंदे दिख रहे हैं दो का एक करते हुए जाना है। देखिए इस तरीके से, ये देखिए दो का एक, फिर से दो का एक, ये देखिए दो का एक, ये देखिए जितने भी फंदे हैं सभी फंदों में हमें क्या करना है, दो का एक करते हुए जाना है। तो देखिए अभी ये थोड़े से टाइट हो जाएंगे, अगर टाइट लग रहे तो आप इस तरीके से हल्का सा इन्हें ढीला करके इस तरीके से दो का एक कर लीजिए। ये देखिए, और लास्ट में ये देखिए घटाना हमें इसी साइड से है इसे, ये देखिए दो का एक। अब देखिए हमारे दो, चार, छः और सात फंदे बच गए हैं। अब इधर भी हमें सेम इसी तरीके से फंदे घटाने हैं। तो देखिए दो का एक, फिर से दो का एक, ये देखिए दो का एक, ये देखिए दो का एक, ये देखिए दो का एक, फिर से दो का एक, और देखिए लास्ट में दो फंदे हैं तो देखिए हल्का सा ढीला करके इस तरीके से दो का एक कर लेंगे ऐसे। तो देखिए दोनों साइड हमारा बिल्कुल सेम बन के रेडी हो गया है। अब देखिए हमें क्या करना है, अब हमें इसका धागा कट कर लेना है। देखिए यहाँ तक हमें सिलाई भी करनी है, तो जितना हमें सिलाई के लिए चाहिए तो दोनों धागों को हम बराबर कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने धागा कट कर लिया। अब हमें सुई की ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने सुई ले लिया। अब हमें क्या करना है, जो धागा हमने कट किया है उसे हमें इस तरीके से सुई में डालना है। और देखिए अब हमें क्या करना है, ये जो फंदे हैं इन्हें सुई में ले लेना है ऐसे। ये देखिए एक एक करके आप ले लीजिए ऐसे। ये देखिए इस तरीके से एक एक करके एक साइड के फंदे सुई में ले लेंगे। ये देखिए ऐसे हमने सुई में ले लिए। अब हमें क्या करना है, इस तरीके से देखिए सुई में इन्हें इस तरीके से डालना है और उसके बाद यहाँ से इस तरीके से टाइट भी कर लेंगे। ये देखिए ऐसे ही करेंगे और बिल्कुल टाइट हम इन्हें खींच लेंगे ऐसे। ये देखिए इस तरीके से हो गया। अब हमें क्या करना है, दूसरी साइड भी सेम ऐसे ही करना है। पहले हम इस साइड कर लेंगे। देखिए अब हमें क्या करना है, इसे इस तरीके से देखिए ये जो अंदर की साइड है इस तरीके से हमें, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक, ये देखिए जहाँ से हमारा ये सेकंड कलर है यहाँ तक हमें इसे, इसे सिलना है। तो देखिए इस तरीके से दोनों को मिला लीजिए, आप इजीली मिल जाएंगे ऐसे। उसके बाद पहले आप यहाँ पे एक नोट भी लगा लीजिए ताकि ऊपर ये पक्का हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से टाइट करके नोट लगा लीजिएगा ऐसे। ठीक है, अब हमें क्या करना है, बिल्कुल मिलाते हुए इसे सिलना है, तो बिल्कुल इजीली ये सिला जाता है। बिल्कुल साइड साइड में आपको देखिए इस तरीके से इसमें सिलाई लगानी है। ये देखिए कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते हुए हम इसे सिल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से निकाल लेंगे हम। देखिए जैसे आपको सिलना पसंद है आप सिल सकते हैं। देखिए मैं इसी तरीके से सिलती हूँ। ये देखिए ऐसे जितना खींचना खींच लेंगे, उसके बाद एक नोट लगा लेंगे ताकि ये बिल्कुल खिसकेगा नहीं अपनी जगह से। ये देखिए इस तरीके से हमने नोट लगा लिया। अब देखिए बाकी का पोर्शन भी हम सिल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से हमने ये वाला पोर्शन सिल लिया है। ये देखिए ऐसा हो गया। अब हमें क्या करना है, लास्ट में भी यहाँ पे एक नोट लगा लेनी है ऐसे। ये देखिए ये हो गया। अब हमने धागा निकाल लिया है। अब सेम ऐसा ही हमें क्या करना है, इस तरफ भी सिलना है। देखिए फ्रेंड्स सेकंड साइड भी हमारा सिल के रेडी हो गया है। ये देखिए दोनों साइड हमारा बिल्कुल सेम तरीके से बन के रेडी हो गया है। अब देखिए हमें क्या करना है, ये देखिए अब हमें इसे ये बीच वाले पोर्शन को सिल सिलते हुए फिर ये नीचे तक सिल के लाना है। ये देखिए इस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमने धागा रखा था पहले से, तो देखिए आप चाहे नीचे से सिल के ले आइए चाहे यहाँ से सिल लीजिएगा। तो देखिए ये देखिए, अब देखिए हम यहाँ से भी इसे मिल, मिलाते हुए सिल लेंगे। तो देखिए कलर से कलर मिलाते हुए पहले हम यहाँ पे एक नोट लगा लेंगे। ये देखिए ऐसे, ये देखिए इस तरीके से हमने नोट लगा लिया। आप दो बार नोट लगा लीजिए। ये देखिए अब हमें क्या करना है, देखिए यहाँ तक हमारा ये क्रीम कलर है तो यहाँ तक क्रीम कलर से सिलेंगे, बाकी हमने यहाँ पे पिंक कलर रखा है, नीचे हम पिंक कलर से सिलेंगे। तो देखिए यहाँ पे भी किस तरीके से सिलना है मैं भी आपको बताऊंगी, क्योंकि हमें इसे फोल्ड करना है, ठीक है। तो देखिए कैसे सिलेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमारा ये बॉर्डर तक सिल के रेडी हो गया है। तो यहाँ पे भी हम अच्छी तरीके से नोट लगा लेंगे। ये देखिए ये हो गया। देखिए फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, नीचे वाले पार्ट की सिलाई करनी है। तो हमें यहाँ पे ये जो धागा है हमने जो रखा था डबल किया था, क्योंकि हमने डबल धागे से फंदे डाले थे, तो इसे थोड़ा सा हम कट कर लेंगे ऐसे। अब हम इसमें, अब देखिए इस तरीके से हम सुई में धागा डाल लेंगे। अब हमें क्या करना है, इस वाले पोर्शन को, जैसे अभी तक हम बैक साइड से सिलते हुए आ रहे थे, अब हमें इस वाले पोर्शन को क्या करना है, राइट साइड से सिलना है। देखिए मैं आपको सीधा करके दिखा देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स ये हमारी राइट साइड है और जो ये कैप है ये देखिए ये बैक वाला पोर्शन दिख रहा है, तो इसे इस तरीके से फोल्ड होना है। तो देखिए हमें हमारी सिलाई अंदर की साइड से आएगी, यानी कि जो राइट साइड को पहले हम सीधा कर लेंगे, राइट साइड से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से, देखिए बिल्कुल कॉर्नर से हम कॉर्नर मिला लेंगे एक बार। ये देखिए इस कॉर्नर से हम ये वाला कॉर्नर मिला लेंगे ऐसे। ये देखिए अब हम इसे सिल लेंगे। ये देखिए, देखिए एक बार फिर से नोट लगा लेंगे, क्योंकि कैप यहीं से पहननी होती है, तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें पक्का बनाना पड़ेगा। ये देखिए इस तरीके से नोट लगा लिया। अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ से सिलाई लगानी है। तो पहले हम क्या करेंगे, ये जो धागे एक्स्ट्रा निकले हैं इन्हें भी इस तरीके से यहाँ पे दबा लेंगे ताकि ये बाहर नज़र ना आए। ये देखिए, देखिए बिल्कुल रेडीमेड लुक की ये कैप बन के रेडी होती है। विंटर सीजन आ गया है तो आप अपने बेबी के लिए ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा, बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाती है और बिल्कुल सिंपल है, दो उल्टा दो सीधा ही हमने इसे बना के रेडी किया है, तो ये बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाती है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए धागा भी हमने अच्छी तरीके से यहाँ पे दबा लिया है। अब देखिए बाकी का पोर्शन हम इस तरीके से सिल लेंगे। ये देखिए बिल्कुल कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते हुए बिल्कुल साइड साइड में हमें सिलना है। ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे सिलाई लगा लिया है। ये देखिए अब हमें क्या करना है, यहाँ पे नोट लगा लेनी है ऐसे।
ये देखिए ये नोट लग गई हमारी। एक बार और हम यहाँ पे नोट लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हो गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे धागे हम कट कर लेंगे। ये देखिए पहले मैं क्या करूँगी, ये जो धागा एक्स्ट्रा दिख रहा है इसे इस तरीके से अंदर डालेंगे ऐसे। देखिए टाइट से खींचेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे कट लगा लेंगे तो ये धागा बिल्कुल नज़र नहीं आएगा। ये देखिए ऐसे। इसे भी आप इसी तरीके से कर सकते हैं, आप चाहें तो क्रोशिया की हेल्प से कर सकते हैं या फिर आप सुई की हेल्प से भी कर सकते हैं। तो देखिए क्रोशिया सभी के पास नहीं होता है अवेलेबल, तो देखिए इस तरीके से सुई में ही आप इस तरीके से धागा डालिएगा। उसके बाद ये देखिए ऐसे हम यहाँ से अंदर इसे इस तरीके से डाल लेंगे। ये देखिए, और इसे हम इस तरीके से खींच लेंगे। उसके बाद देखिए बिल्कुल टाइट से खींच के हमें यहाँ पे कट लगा लेना है ऐसे। ये देखिए, तो देखिए बिल्कुल हमारे धागे यहाँ पे नज़र नहीं आएंगे ऐसे। अब ये ये क्या होगा, इस तरीके से फोल्ड होगा हमारा। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से ये फोल्ड होगा बाहर की साइड को। तो देखिए आधी सिलाई हमने अंदर की साइड से लगाई है और ये देखिए इतने इतनी सिलाई हमने बाहर की साइड से लगाई है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, ये देखिए ये हमारी यहाँ पे कैप है, इसमें जो धागे यहाँ पे बचे हैं इन्हें हम इस तरीके से यहाँ पे नोट लगा लेंगे। ये देखिए, देखिए दो नोट हमने यहाँ पे लगा लिया है। यहाँ पे हम धागा कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब हम कैप को सीधा करेंगे। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से हमारी कैप ये सीधी हो गई है। देखिए काफ़ी फिनिशिंग हमारी कैप में आई है। देखिए फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, इस तरीके से हम धागा ले लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा हमें इतना इतना धागा ले लेना है। ये देखिए आधा मीटर के करीब होगा। अब हमें क्या करना है, इस तरीके से देखिए ये दोनों कैप को हमें, ये जो ऊपर वाला पोर्शन है इन्हें इस तरीके से हमें ये देखिए ऐसे करना है। ये देखिए इस तरीके से करेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पे नोट लगानी है। देखिए आप चाहें तो ऐसे भी लगा सकते हैं, ऐसे भी बहुत। ये देखिए इस तरीके से डबल किया, उसके बाद ऐसे करेंगे और ये देखिए इस तरीके से कर लेंगे हम। उसके बाद इन दोनों के बीच में इसे ऐसे डाल लेंगे। ये देखिए ऐसे डालेंगे, ये देखिए, और इसे बिल्कुल सेंटर में लेके आएंगे ऐसे। आप चाहें तो जैसे नॉर्मल ऐसे घुमा के भी बांध सकते हैं, ऐसे बांधेंगे तब भी अच्छा रहेगा। ये देखिए ऐसे बांधेंगे और ठीक सेंटर में हमें इसे बांधना है ऐसे। ये देखिए ऐसे बांध के बिल्कुल टाइट हमें कर लेना है इसे। ये देखिए जो दो सिलाई हैं, मतलब जो दो कलर्स हमारे यहाँ पे अलग हो रहे हैं, यहीं पे हमें इसे तरी-, इस तरीके से बिल्कुल टाइट करना है ऐसे। ये देखिए इस तरीके से हम टाइट कर लेंगे। उसके बाद देखिए दोनों धागे इस तरीके से टाइट करेंगे। ये देखिए बिल्कुल टाइट हो गए। अब हमें क्या करना है, एक बार हम बैक साइड से भी इसे इस तरीके से टाइट करते हुए एक नोट लगाते हुए लेके आएंगे आगे को। ये देखिए इस तरीके से लगा लिया। आप चाहें तो दो नोट भी अब यहाँ पे लगा लीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल टाइट हमें बांधना है और डबल धागा आप ज़रूर कीजिएगा ताकि ये खुले ना। ये देखिए ऐसे हमने बांध लिया। अब हमें क्या करना है, ये देखिए बहुत सुंदर यहाँ पे लग रहा है। अब हमें आगे की साइड फिर से एक नोट लगा लेनी है ऐसे। ये देखिए ऐसे नोट लगा लेंगे तो देखिए ये बिल्कुल हमारे यहाँ पे पक्का हो गया। ये देखिए मैंने फिर से एक नोट और लगा ली यहाँ पे। ये देखिए ऐसे हो गया। अब मैं क्या करूँगी, यहाँ पे एक बटन लगा लूँगी। आपके पास जो भी बटन हो तो आप लगा लीजिएगा। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स मैंने सुई में धागा डाल लिया है क्योंकि देखिए इसमें ज़्यादा बड़े होल नहीं होते इस वाले बटन में। तो अब हमें क्या करना है, ये जो बाकी के धागे हैं देखिए अच्छी तरीके से हमने ये नोट लगा लिया है दो से तीन बार इनमें। तो देखिए एक बार मैं और से लगा लेती हूँ। ये देखिए अब हमें क्या करना है, इन धागों को हम यहाँ पे कट कर लेंगे ऐसे, ठीक है। अब एक धागे में मैंने ये, ये देखिए इस तरीके से डाल लिया है। अब हमें क्या करना है, ये जो बटन है इसको यहाँ पे अटैच कर लेना है। ये देखिए इनके ऊपर लग रखेंगे तो ये धागे भी इजीली यहाँ पे छिप जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए। और ये देखिए हमें अंदर से इसे निकालना होगा। तो देखिए अंदर को हम इस तरीके से सुई डाल लेंगे। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल टाइट आप इसे कर लीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे घुमा लिया है। ये देखिए इस तरीके से हो गया। अब एक बार हम और करेंगे ताकि ये पक्का हो जाएगा। तो देखिए दोबारा से हम इसी होल से निकालेंगे। ये देखिए ये हमने निकाल लिया। ये देखिए बिल्कुल टाइट खींच लीजिएगा आप इसे। उसके बाद एक बार फिर हम इसे नीचे की साइड लेके जाएंगे, हम अंदर खींच लेंगे ऐसे। ये देखिए, देखिए बहुत अच्छी तरीके से, ये देखिए बिल्कुल भी नहीं उखड़ेगा। ये देखिए ऐसे। अब हम इसे अंदर की साइड से इसमें नोट लगा लेंगे ताकि ये बिल्कुल बाहर नहीं दिखेगा। ये देखिए अंदर की साइड हमें क्या करना है, इस तरीके से यहाँ पे हम इसमें नोट लगा लेंगे। ये देखिए अब एक्स्ट्रा धागा हमें यहाँ पे कट कर लेना है। ये देखिए, ये देखिए बहुत सुंदर हमारी ये देखिए रैबिट वाली कैप बन के रेडी हो गई है। अब देखिए मैं आपको इसको डबल करके दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरीके से हम इसे डबल करेंगे और देखिए इस तरीके की कैप बन के रेडी हो गई है। और ये देखिए काफ़ी स्ट्रेचेबल कैप है। ये देखिए इस तरीके से स्ट्रेच करेगी। ये देखिए बहुत सुंदर हमारी ये कैप बन के रेडी हो गई है। ये देखिए पहनने के बाद इस तरीके से सर के ऊपर इस तरीके से खड़ी रहती है। देखिए Chhotebaby के लिए ये देखिए बहुत सुंदर कैप बन के रेडी हो गई है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए काफ़ी स्ट्रेचेबल है और ये देखिए डबल करने से इसका लुक और भी ज़्यादा बढ़ जा रहा है। तो देखिए कलर कॉम्बिनेशन आप अपने अकॉर्डिंग इसमें बना सकते हैं, जो कलर आपको पसंद है उस पर आप इस कैप को बना के रेडी कर सकते हैं। तो देखिए बहुत सुंदर कैप बन के हमारी रेडी हो गई है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए ये वन ईयर से लेके वन एंड हाफ ईयर तक के बेबी को ईजिली आ जाएगी। ये देखिए बहुत सुंदर कैप बन के रेडी हो गई है। अगर आपको बड़ी बनानी है तो आप फंदे बढ़ा लीजिएगा, तो ऐसे आपकी बड़ी कैप भी बन के रेडी हो जाएगी। ये देखिए काफ़ी सुंदर कैप है। ये देखिए एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये कैप का डिज़ाइन पसंद आया और बताने का तरीका पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.